नमस्कार, जय माता दी। फाइव मिनट स्टोरी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। कल है पुष्य नक्षत्र और पुष्य नक्षत्र पर पूजा ज़रूर कर लीजिए। पुष्य नक्षत्र का मैंने एक उपाय आपके साथ शेयर करा है, उसे ज़रूर कर लीजिए। बाकी तो पुष्य नक्षत्र में कुछ भी करे ना करे, चांदी का सामान ज़रूर खरीदे आप, तो आपके लिए बहुत उत्तम और बढ़िया रहेगा। सबसे महत्वपूर्ण बात, एक राजा था, वो एक मंदिर के पास जाकर रोज बैठा करता था। सभी लोग इस कहानी को ध्यान से सुने। और राजा जो था मंदिर के पास जाके जैसे ही बैठता था, उसके दाएं में एक भिखारी बैठ जाता था और बाएं पे एक भिखारी बैठ जाता था। और जैसे ही राजा के पास दाएं बाएं में एक भिखारी बैठता था, तो जो दाएं वाला भिखारी था वो हमेशा ये कहता था कि राजा मुझे सब कुछ देगा, और जो बाएं में बैठता था वो ये कहता था भगवान मुझे सब कुछ देगा। राजा ये बात सुनता और रोज़ चला जाता सुनकर। तो जो भिखारी आपस में लड़ते, वो भिखारी कहता तू पागल है क्या, तू राजा से क्यों मांगता है, तू भगवान से मांग। तो उसने बोला तू पागल है क्या, ये पत्थर की मूर्ति भला मुझे क्या देगी, राजा हमारी रोज़ बात सुन राजा हमारी रोज़ बात सुनता है, जो भी हमें कुछ देगा वो राजा देगा। दोनों के बीच में इस तरह से लड़ाई हो जाती है। अगले दिन राजा फिर आया, फिर दोनों ने ऐसे ही किया। एक बोलने लगा कि भगवान मुझे सब कुछ देगा, एक बोलने लगा मुझे राजा सब कुछ देगा। राजा अपने महल में चला गया, उसने अपने मंत्री को बुलाया और उसने बोला मुझे बताओ कि मैं क्या करूं, ये दोनों ऐसा करते हैं। तो अचानक से राजा को पता नहीं जैसे एक शक्ति आई, क्या हुआ, उसने कहा चल रहने दो मंत्री, तुम मत बताओ, तुम एक काम करो, जो ये बोलता है ना कि राजा ही सब कुछ देगा, एक खीर का कटोरा बनाओ, उसमें बहुत सारी खीर भरो, बड़ा सा भगोना बनाओ और उसके अंदर सोने के सिक्के डाल दो, और जाके जो ये कहता है कि राजा देगा उसे जाकर दे आओ। मंत्री ने ऐसा ही किया। अब ये जो है खीर खाने लगा, खीर खाता गया और अपने साथ वाले भिखारी को चिढ़ाता गया। साथ वाले भिखारी को बोलने लगा देखा बड़ा तेरा भगवान देगा, देखा तेरे भगवान ने कुछ नहीं दिया, मुझे तो राजा ने खीर दी है। और खीर खाते खाते इसका पेट भर गया। इसको साथ वाले भिखारी पर दया आई, इसने खीर का कटोरा उस भिखारी को दे दिया। अगले दिन जब राजा वहां पहुंचा तो रा-, राजा देखता है जो हर वक्त ये कहता था कि राजा देगा वो तो वहीं बैठा है, लेकिन जो कहता था कि भगवान देगा वो गायब है। तो राजा ने कहा तुम्हें क्या खीर का कटोरा नहीं मिला? उसने बोला खीर मुझे मिली, मैंने खा ली, और मैंने खाने के बाद इस पर दया आई तो लास्ट में बचा हुआ बची कुची कुछ खीर कटोरा उसको दे दिया। राजा मुस्कुराया और बोला सही बोलता था वो, भगवान ने सब कुछ उसे ही दे दिया, क्योंकि खीर के कटोरे में सबसे नीचे सोने के सिक्के थे, उस मूर्ख ने खीर खा ली और सोने के सिक्के उसको दे दिए। जब आप अपने ईश्वर पर आस्था रखते हैं ना, तो ईश्वर आपका साथ कभी नहीं छोड़ता, बशर्ते आपको उसके ऊपर पूरी निष्ठा और विश्वास रखना चाहिए। वो किसी भी रूप में आकर आपकी मदद ज़रूर करता है। तो इसी राम, इसी बात पर बोलिए जय श्री राम। और भगवान हमेशा सब कुछ सब कुछ देता है, ये बात मन में ठान कर विश्वास के साथ कमेंट्स में जय माता दी ज़रूर बोलिएगा। आपका दिन, आपका परिवार शुभ और सुखी रहे। और कल घड़ी वाला उपाय, कोई और उपाय, चांदी का उपाय, सोना खरीदना, सब कुछ बहुत अच्छा रहता है।